Welcome to equal exam. मैं मनीष कुमार आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। आज हम जो पढ़ने वाले हैं वो लॉगरिथम। लॉगरिथम से रिलेटेड बहुत ही बेसिक से पॉइंट्स को आज हम डिस्कस करेंगे। जैसे सबसे पहला बेसिक सा पॉइंट कौन सा है, लॉग टेन का base ten is equal to कितना होता है? हर कोई जानता है एक होता है, लेकिन एक क्यों होता है ये हम आज जानेंगे। ओके, ठीक है। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि लॉग लिखा कैसे जाता है। ये मान लीजिए a की power x is equal to कितना है, b है। इसको अगर हमें लॉग के रूप में लिखना है तो कैसे लिखेंगे? यहाँ पे लिखेंगे लॉग, लिखा हमने, ओके। जो भी एक्सपोनेंशियल, जो भी एक्सपोनेंशियल फॉर्म होती है इज इक्वल टू में जो होता है उसे यहाँ लिखा जाता है लॉग b। अब बात आती है कि बेस क्या लिखेंगे, बेस क्या लिखेंगे, बेस होगा आपका ये a, यहाँ पे हमने बेस लिख दिया और इज इक्वल टू के बराबर क्या लिखा जाएगा, चलिए देखते हैं। ये जो पावर लगी होती है एक्सपोनेंशियल फॉर्म में, जो पावर होती है वो इज इक्वल टू के इस तरफ लिखी जाती है या लॉग के इक्वल में लिखी जाती है। पावर यहाँ पे कितनी है, x। अब चलो हम एक दो उदाहरण और लेते हैं। जैसे three square is equal to कितना होगा, नाइन होगा। अब इसे, अब इसे अगर हमें लॉग के रूप में लिखना है तो कैसे लिखेंगे, चलिए देखते हैं। इसे किस तरीके से लिखा जाएगा, लॉग, और यहाँ पे क्या लिखा जाता है, रिजल्ट लिखा जाता है। रिजल्ट यहाँ पे कितना है, नाइन, हमने लिख दिया। बेस क्या होगा, बेस यहाँ पे तीन है, यहाँ पे हम क्या लिख देंगे, बेस तीन लिख, लिख देंगे। इज इक्वल टू में क्या होगा, होती क्या है, पावर होती है। ओके, अब यहीं से हम समझने की कोशिश करते हैं कि तीन की किस पावर पर हमें नौ मिलेगा, तीन की किस पावर पे हमें नौ मिलेगा, चलिए देखते हैं। यहाँ पे हमने लिखा तीन, तीन का पावर हम कितना रखें कि हमें नौ मिल जाए। चलिए यहाँ पे हम जब स्क्वायर करेंगे तभी तो हमें नौ मिलेगा। तो ये जो होता है ये क्या है, पावर होती है। तो इसी तरीके से समझने के लिए अब हम चलते हैं इस वाले क्वेश्चन पे। कौन सा, लॉग टेन, बेस कितना है टेन इज इक्वल टू वन क्यों होता है, इसे अब हम समझते हैं। लॉग टेन और बेस कितना हो जाएगा, टेन इज इक्वल टू वन क्यों होता है, या मान लीजिए यहाँ पे वन नहीं है, यहाँ पे मान लीजिए x है, मान लिया हमने, ठीक है। अब दस की किस पावर पर, इज इक्वल टू के इस तरफ जो होता है वो हमेशा पावर होता है। ये आप देखिए यहाँ पे दो है, ये पावर ही तो हमने लिखा है इधर, हाँ। तो अब बेस, बेस कितना होगा, दस। यहाँ कितनी पावर रखी जाए कि ये जो रिजल्ट होता है ये के इसके बराबर हो जाए। तो दस की जब पावर एक रखेंगे ना हम, जब दस की पावर एक करेंगे तभी हमें वैल्यू मिलेगी क्या, दस। सो अब आप समझ गए होंगे कि क्यों लॉग टेन और बेस टेन होने पर हमेशा जो आंसर आता है वो एक आता है। इस चीज को कुछ ऐसे एक तरीके से और हम समझने की कोशिश करते हैं।
ओके ओके, चलिए देखते हैं। ये हमने लिखा 10, ओके, 10 की पावर कितना हो जाएगा यहाँ पे एक इज इक्वल टू कितना है 10, 10 की पावर 1 करने पे कितना आएगा, 10 ही तो आएगा, ठीक है। अब अगर इसे हमें लॉग के रूप में लिखना हो तो क्या लिखेंगे, लॉग लिखने का तरीका मैंने अभी बताया है। ये आपका रिजल्ट हो गया, हमने यहाँ पे रिजल्ट लिख लिया, ठीक है। ये आपका बेस होता है, बेस हमने यहाँ नीचे लिख लिया, और इज इक्वल टू के इस तरफ क्या लिखा जाता है, पावर लिखी जाती है, और ये एक हो गया। अब आप समझ गए होंगे कि लॉग 10 बेस 10 इज इक्वल टू कितना होता है, एक होता है या 1 होता है। क्यों होता है ये आप समझ गए। और इसी पर आधारित एक चीज को हम और देखते हैं। आपने देखा होगा क्या, लेकिन इसका एक हम यूनिक फॉर्मूला ही बना लेते हैं। और फॉर्मूला क्या होगा, फॉर्मूला इस तरीके से होगा कि लॉग ओके हम्म, ए, और अगर बेस भी ए है तो आंसर जो आएगा यहाँ पे कितना आएगा, एक आएगा हमेशा। ए की किस पावर पर, ए की किस पावर पर हमें ए मिलेगा, ए की जब पावर एक होगी तभी हमें आंसर ए मिलेगा। ओके, आप समझ गए होंगे, ठीक है। अब हम देखते हैं कि एक जगह पे, एक जगह पे जो है लॉग का जो है वैल्यू आती है वो कितनी आती है, जीरो आती है। लेकिन ऐसा कब होता है और क्यों होता है, इस चीज को देखते हैं, ठीक है। हाँ चलिए, ये आपका हो गया लॉग। ओके, हम्म, लॉग एक का जो लॉग जो एक होता है और इसका बेस कितना है 10, इसकी जो वैल्यू होती है वो हमेशा कितनी होती है, जीरो होती है। अब आप कहोगे ये क्या है, ये कोई मजाक हो, हो रहा है क्या? नहीं, मजाक नहीं है। चलिए समझते हैं कि आखिरकार ऐसा क्यों होता है, ठीक है। तो ये आपका बेस होता है, तो हमने बेस लिख लिया, और जो, अ, जो लॉग के इज इक्वल टू में लिखा होता है उसे क्या कहते हैं, उसे पावर ही तो कहा जाता है, ठीक है। हमने यहाँ पे पावर लगा ली, और अब यहाँ पे जो या, अ, लॉग के साथ में लिखा जाता है ये इज इक्वल टू के इस तरफ लिखा जाता है या रिजल्ट के रूप में लिखा जाता है, हमने लिख लिया, ठीक। अब आप देखिए, जब भी किसी भी संख्या का अगर उसकी पावर जीरो है तो उसका जो मान होता है वो एक होता है, या उसकी जो वैल्यू होती है वो एक होती है। तो 10 की पावर यहाँ पे कितनी है, जीरो, तो वैल्यू कितनी आ गई, एक। सो अब आप शायद समझ गए होंगे कि लॉग एक का जो मान होता है या जो वैल्यू होती है वो कितनी होती है, जीरो होती है। ओके ओके, अब चलिए दो तीन चीज़ें और देख लेते हैं, क्वेश्चन देख लेते हैं, और वो क्वेश्चन किस तरीके से है, और ये इस तरीके के आधार पर क्वेश्चन आया भी बहुत है, ठीक है। हम्म। मान लीजिए हमने एक क्वेश्चन लगाया किस तरीके से, वन मिनट, हाँ ये मान लीजिए एक क्वेश्चन है लॉग हंड्रेड, ठीक है, यहाँ पे हमने कर दिया एक्स मल्टी एप्लीकेशन या मल्टीप्लाई लॉग 500, यहाँ पे बेस कितना कर दिया वाई गुणे लॉग कितना कर दिया एक और बेस कितना कर दिया टेन। हमसे पूछा गया इसकी वैल्यू क्या होगी। तो इस क्वेश्चन को करने के लिए यहाँ पे क्या है, एक आपको ये देखिए, एक आपकी ये वैल्यू दी हुई है और एक आपकी ये वैल्यू दी हुई है। जैसे आपने देखा क्या कि लॉग एक बेस कितना है, टेन है, तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। अब हमें इस चीज़ से मतलब ही नहीं है कि क्वेश्चन में अन्य क्या-क्या दिया हुआ है, I don't care. क्यों? क्योंकि ये कुछ भी हो, अगर इसको आप मल्टीप्लिकेशन करते हैं किसी भी चीज़ को जीरो से, तो वो हमेशा कितना उसका आंसर आता है, उसका जीरो आता है। सो हम कह सकते हैं कि इस क्वेश्चन का आंसर कितना होगा, zero. Okay, thank you class.